हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर ट्वेंटी की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है e sound. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Read the given words loudly, दिए गए वर्ड्स को लाउडली पढ़िए and write them in your notebook, और अपनी नोटबुक में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर क्या है? ई टी साउंड वर्ड्स हैं यहाँ पर, मिक्स्ड वर्ड्स बच्चों यहाँ पर हैं। फर्स्ट पिक्चर में क्या है? ये है J E T jet. Jet means क्या होता है? विमान। नेक्स्ट है W E B web, web means होता है मकड़ी का जाला। नेक्स्ट है M E T met, met means होता है मिलना। G E M gem means होते हैं रत्न। नेक्स्ट है N E T net, net means जाल। नेक्स्ट है H E M hem, hem means होता है किनारा। W E T wet, wet means गीला। Y E S yes, yes means हाँ। P E T pet, pet means होता है पालतू। V E T vet, vet means होता है पशुओं का डॉक्टर। अब है बच्चों question number one, identify each picture, प्रत्येक पिक्चर को पहचानिए and circle its correct name, और इसके सही नाम पर सर्कल करिए। Write them in your notebook, और अपनी नोटबुक में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर है J E T jet, N E T net. Picture में क्या है? Jet, J E T jet, jet means विमान, तो इस पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है M E T met, W E B web. तो बच्चों पिक्चर में क्या है? वेब, वेब मीन्स होता है जाला, वेब पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है Y E S yes, yes means हाँ। V E T vet, vet means पशुओं का डॉक्टर। तो बच्चों पिक्चर में क्या है? ये है पशुओं की डॉक्टर, तो वी ई टी इस पर बच्चों आप सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है Y E S yes, yes means हाँ। जी ई एम जैम मीन्स होते हैं रत्न। तो बच्चों ये पिक्चर में है जैम, तो जैम वर्ड पर आप सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है H E M hem, hem means किनारा। N E T net, net means जाल। पिक्चर में है जाल, तो नेट वर्ड पर आप सर्कल करेंगे। P E T pet, pet means पालतू। एल ई टी लेट, तो बच्चों पिक्चर में क्या है? पेट, तो आप पेट वर्ड पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है M E T met, B E G bag. तो बच्चों पिक्चर में क्या है? मैट, दोनों मिले हैं, तो बच्चों मैट वर्ड पर आप सर्कल करेंगे। J E T jet, Y E S yes, तो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में क्या है? Yes, Y E S yes, yes means हाँ, तो येस वर्ड पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है W E T wet, wet means गीला। S E T set, set means छिपना। तो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में क्या है? ये जो क्लॉथ है, कपड़ा टंगा हुआ है, ये गीला है, तो वेट वर्ड पर आप सर्कल करेंगे। अब है question number two, write the names of the given pictures in your notebook. बच्चों दी गई पिक्चर्स के नाम अपनी नोटबुक में लिखेंगे आप। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में कौन है? ये है बच्चों wet, V E T wet. Next picture में है web, W E B web, web means होता है मकड़ी का जाला। नेक्स्ट है बच्चों Net, N E T net, net means होता है जाल, तो बच्चे यहाँ लिखेंगे N E T net. Next picture में क्या है? G E M gem, gem means होता है रत्न, तो यहाँ लिखेंगे जेम। नेक्स्ट बच्चों ये क्या है? ये है pet, P E T pet, pet means पालतू। अब है बच्चों question number 3, colour the E sound words yellow. बच्चों जो ई साउंड के वर्ड्स हैं वहाँ पर तो आपको येलो कलर फिल करना है और ए साउंड के वर्ड्स में ग्रीन कलर फिल करना है। तो बच्चों सी ए टी कैट, इसमें ए साउंड है, मैन, पेन, बैट। तो बच्चों ये कैसे वर्ड हैं? ए साउंड के वर्ड हैं, तो यहाँ पर आप ग्रीन कलर फिल करेंगे। यहाँ पर बच्चों G E T, F E D, fed, R E D red, P E T pet, W E B web, L E G leg, B E D bed. तो बच्चों ये सभी क्या हैं? ये ई साउंड वर्ड हैं, तो यहाँ पर आप येलो कलर फिल करेंगे। ऐसे ही बच्चों बाकी वर्ड जिनमें ई साउंड है वहाँ पर आप येलो कलर फिल करेंगे और जो ए साउंड के वर्ड हैं वहाँ पर आप ग्रीन कलर फिल करेंगे। Life skills, give respect, take respect, सम्मान दो और सम्मान लो। We should have the same behaviour that we expect from others. जो व्यवहार, जो सम्मान हम दूसरों से एक्सपेक्ट करते हैं वैसा ही हमें उनके साथ भी करना चाहिए। Respect, give it, get it, give it, get it. Activity on respect, in your notebook draw 3 circles as given below. बच्चों जैसे कि नीचे 3 सर्कल्स दिए गए हैं वैसे ही आप अपनी नोटबुक में ड्रॉ करेंगे। Label each circle as follow, और वैसे ही आपको सर्कल में ड्रॉ करना है जैसे कि बताया गया है। फर्स्ट में स्कूल, सेकंड में होम, थर्ड में प्लेग्राउंड। फर्स्ट है draw a picture in each circle on how you would show respect in your school. बच्चों आपको प्रत्येक सर्कल में एक पिक्चर ड्रॉ करनी है कि आप कैसे स्कूल में रेस्पेक्ट करते हैं, तो ऐसा दिखाते हुए एक पिक्चर ड्रॉ करेंगे फर्स्ट कॉलम में। एट होम, घर पर कैसे आप रेस्पेक्ट करते हैं ये दिखाती हुई एक पिक्चर। सेकंड में आप ड्रॉ करेंगे एंड ऑन द प्लेग्राउंड, और प्लेग्राउंड में कैसे रेस्पेक्ट शो करते हैं। तो बच्चों थर्ड में, थर्ड सर्कल में आप ऐसी पिक्चर जो है ड्रॉ करेंगे। जैसे कि स्कूल में हम अपने टीचर्स का कहना मानते हैं, टीचर जब क्वेश्चन पुटअप करते हैं तो हम हैंड अप करके उसका जवाब देते हैं। तो इस तरीके से आप पिक्चर ड्रॉ करेंगे। घर पर हम अपने पेरेंट्स की मदद करते हैं, जो हमारे ग्रैंड मदर ग्रैंडफादर होते हैं उनकी हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से बच्चों आप ऐसी पिक्चर यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। प्लेग्राउंड में हम अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं, किसी भी फ्रेंड को ऐसा नहीं है कि किसी के साथ नहीं खेलते हैं या किसी को प्ले में शामिल नहीं करते हैं। तो बच्चों इस तरीके से आप शो करती हुई पिक्चर यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। संस्कार शाला, don't work for money, work for success.
पैसे के लिए कार्य मत करिए, सफल होने के लिए कार्य करें। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे eat brown coloured fruits and foods. आज आप बच्चों ब्राउन कलर के फल और भोजन लेंगे, लाइक जैसे कि chikoo, kiwi, brown rice, sweet rice with jaggery etcetera. Activity में make a thank you card for your teacher. बच्चों आप अपने टीचर्स के लिए थैंक यू कार्ड बनाएंगे, इट मीन्स उन्हें धन्यवाद देने के लिए एक कार्ड बनाएंगे। गेम में प्ले लूडो विद फैमिली, अपने परिवार के साथ लूडो गेम खेलेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. अपने डेली रूटीन में दी गई हैबिट्स को शामिल करें। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करते हुए अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.